नमस्कार, आप देख रहे हैं सिटी पोस्ट। मैं अविनाश। बिहार विधानसभा चुनाव में जे चिराग पासवान ने बागी तेवर अपनाकर एनडीए को, खासतौर पर JDU को भारी नुकसान पहुंचा दिया। चिराग पासवान की वजह से 80 विधायकों वाली पार्टी JDU 43 पर सिमट गई। फिर क्या था, JDU ने भी बदला लेने की ठान ली। JDU ने एलजेपी को तोड़ने की मुहिम शुरू कर दी। गुरुवार को एलजेपी के 208 नेताओं के पार्टी में शामिल करा लेने का दावा JDU ने किया तो लगा कि एलजेपी खत्म हो गई। लेकिन बड़ा सवाल है कि एलजेपी में हुई इस टूट से JDU को कितना फायदा हुआ है और एलजेपी को कितना नुकसान। JDU ने एक झटके में एलजेपी के सैकड़ों नेताओं को भले अपनी पार्टी में शामिल करा लिया हो, लेकिन सच्चाई ये है कि इतने नेताओं को पार्टी में शामिल कराने के बावजूद JDU विधानसभा चुनाव के दौरान एलजेपी से मिले वोटों के नुकसान का एक चौथाई भी भरपाई नहीं कर पाई है। एलजेपी से जो 208 नेता आए हैं, आंकड़ों के लिहाज से देखें तो औसतन 500 वोट भी अपने साथ नहीं ला पाए हैं। शामिल होने वालों में एलजेपी के 18 जिलाध्यक्ष और 5 प्रदेश महासचिव हैं। JDU के पटना स्थित प्रदेश कार्यालय में आयोजित मिलन समारोह में राष्ट्रीय अध्यक्ष आरसीपी सिंह और प्रदेश स्तर के तमाम बड़े नेताओं की मौजूदगी में 208 एलजेपी नेता JDU में शामिल हो गए। लेकिन JDU में शामिल होने वाले सभी 208 नेताओं में सिर्फ 5 ने ही विधानसभा चुनाव लड़ा है। केशव सिंह 2015 में एलजेपी के टिकट पर छपरा के मांझी से चुनाव लड़कर हारे। उन्हें बीस हजार छह सौ बिरानवे वोट मिले थे। रामनाथ रमन 2015 में ही एलजेपी के टिकट पर राजपाकर से चुनाव लड़े और उन्हें हार मिली। सुभाष पासवान 2020 चुनाव में सिकंदरा से निर्दलीय प्रत्याशी के तौर पर लड़े, वोट 21,000 मिले थे। सुरेंद्र पंजियार 2020 में परिहार से राष्ट्रीय जन संभावना पार्टी के टिकट पर चुनाव लड़े, वोट 2500 मिले थे। नीता सिंह ने 2005 में डेहरी से समाजवादी पार्टी के टिकट पर चुनाव लड़ा था, उन्हें 8500 वोट आए थे। जाहिर है एलजेपी को तोड़ने के बावजूद JDU एलजेपी द्वारा पहुंचाए गए वोटों के नुकसान की भरपाई नहीं कर पाई है। एलजेपी के जो 5 चुनाव लड़ने वाले बड़े नेता JDU में शामिल हुए हैं, उनको कुल अंठानवे हजार सात सौ अठहत्तर वोट मिले। इस तरह इन 208 नेताओं के जरिए JDU में आए वोटों का औसत करीब 500 होता है। मतलब एक नेता करीब 500 वोट लेकर JDU में शामिल हुआ है। JDU को एलजेपी की वजह से 16 सीटों पर सीधे हार का सामना करना पड़ा था। महनार सीट पर एलजेपी प्रत्याशी रविंद्र कुमार सिंह ने 31,315 मत प्राप्त किए। यहां JDU प्रत्याशी को हार मिली। तेघड़ा सीट पर एलजेपी को 29,936 मत मिले और यहां JDU प्रत्याशी हार गए। शेरघाटी में एलजेपी प्रत्याशी मुकेश कुमार यादव ने 24,107 वोट प्राप्त किए। यहां JDU प्रत्याशी विनोद प्रसाद यादव को हार मिली। अतरी में चिराग पासवान के उम्मीदवार अरविंद कुमार सिंह ने 25,873 वोट बटोरे और JDU प्रत्याशी को हार का सामना करना पड़ा। इसी तरह से मोरवा में एलजेपी प्रत्याशी अभय कुमार सिंह ने तेईस हजार आठ सौ चौरासी मत प्राप्त किए। यहां पर भी JDU को हार मिली।
महुआ सीट से एलजेपी प्रत्याशी ने पच्चीस हजार एक सौ छियालीस मत प्राप्त किए और यहां भी JDU प्रत्याशी हार गए। मनिहारी में एलजेपी प्रत्याशी अनिल कुमार उरांव ने बीस हजार चार सौ इकतालीस मत प्राप्त किए और यहां भी JDU को हार का सामना करना पड़ा। जगदीशपुर में एलजेपी प्रत्याशी भगवान सिंह कुशवाहा दूसरे स्थान पर रहे, उन्हें चौवालीस हजार पाँच सौ पच्चीस मत मिले, यहां भी JDU को हार मिली। ओबरा में एलजेपी प्रत्याशी प्रकाश चंद्र को चालीस हजार नौ सौ चौरानवे वोट मिले और वह दूसरे स्थान पर रहे। JDU प्रत्याशी यहां तीसरे स्थान पर खिसक गया। इसी तरह से सासाराम में एलजेपी को इक्कीस हजार, करगहर में सत्रह हजार, चेनारी में अठारह हजार, विभूति नगर में अट्ठाईस हजार, दरभंगा में सत्रह हजार, रघुनाथपुर में सत्रह हजार, महाराजगंज में अठारह हजार वोट मिले थे। इन सभी सीटों पर JDU को हार का सामना करना पड़ा। इन सीटों पर एलजेपी को मिले कुल वोटों की संख्या करीब तीन लाख अट्ठासी हजार। शायद यही वजह है कि अपनी पार्टी के दो सौ आठ नेताओं के JDU में चले जाने के बावजूद CHIRAG पासवान बेफिक्र हैं। उनका मानना है कि उनके पार्टी के बेकार नेताओं के छंटनी का काम JDU ने करके उनके काम को और आसान बना दिया है। आपको ये खबर अच्छी लगे तो अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और citypostlive.com पर जाकर हमारी खबरों को पढ़ना ना भूलें। धन्यवाद।